So now Manappuram finance limited, अब देखिए एक सौ चौवन रुपए तीस पैसे का प्राइस देखने को मिल रहा है। एंड अभी अगर आप देखें तो तेरह परसेंट की गिरावट के साथ क्लोजिंग हुई है RBI के स्ट्रिक्ट action के बाद। उसके ऊपर हम बात करेंगे। बड़ी एक ऐसा स्टॉक है पूरे मार्केट के अंदर जिसने वेल्थ क्रिएशन का तो नाम लिया ही नहीं है। इवन अगर आप देखें कई सालों से तो सिर्फ और सिर्फ सौ रुपए की रेंज में घूमता रहता है, सौ से दो सौ, ज्यादा से ज्यादा दो सौ दस, दो सौ बीस, एंड उसके बाद एक भारी गिरावट आनी ही आनी है। चार साल का पैटर्न ये बता रहा है। तो सबसे पहली बात तो ये समझने की है कि RBI ने किस पर एक्शन लिया है। manappuram finance के ऊपर एक्शन नहीं लिया है। manappuram finance की जो सब्सिडरी है जो कि लिस्टिंग होनी थी, आईपीओ आना था उसका, बट उसके ऊपर एक्शन लिया है। आशीर्वाद माइक्रो फाइनेंस, अब यहाँ पर एक्शन इसीलिए लिया गया है कि ये जो लोन देते थे एंड लोन का जो इंटरेस्ट होता था वो जरूरत से ज्यादा ये ले रहे थे। जैसे लिमिट एक तय है कि आप चलो ठीक है पच्चीस से तीस परसेंट आप जो है लोन दे रहे हैं तो इंटरेस्ट आप ले सकते हैं, ठीक है, इनका इससे ज्यादा था। मेरा कहने का मतलब एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूँ कि RBI ने लिमिट सेट कर रखी है, कोई भी लिमिट तय हो, पच्चीस हो, बीस हो, तीस हो, उससे ज्यादा ये वसूल कर रहे थे, कस्टमर्स को हो रही थी प्रॉब्लम। एनबीएफसी से वो लोग लोन लेते हैं जिनको बैंक से सीधी सी बात है लोन नहीं मिलता है, किसी भी दर पर वो लोन लेने के तैयार होते हैं, कोई भी प्रॉब्लम होती है उनको तो वो एनबीएफसी से लोन ले लेते हैं। ये होती है एनबीएफसी का काम। अब यहाँ पर ऑलरेडी वो यहाँ पर इतना तंग है, एनबीएफसी अगर यहाँ पर लिमिट से ज्यादा यहाँ पर इंटरेस्ट लेगी तो सिंपल सी बात है आप उसकी प्रॉब्लम को और ज्यादा बढ़ा रहे हैं। एंड उसी के बाद यहाँ पर आता है जेफरीज का एक 167 का टारगेट 270 से यहाँ पर घटाकर 167 कर दिया है। यानी कि जब भी अगर आपके सामने ये टारगेट्स निकल कर आते हैं 167, 170 कट कर कर यहाँ पर कर दिया है, तो इसका मतलब ये है कि प्रॉब्लम और भी ज्यादा बढ़ सकती है, प्राइस और भी ज्यादा गिर सकता है, बट 170 तक लौट के आ सकता है। ये बात यहाँ पर है, चाहे वो 100 हो जाए, लेकिन जेफरीज का ये कहना होता है कि 170 तक या 167 तक ये लौट कर आएगा, ये इसकी प्राइस है। Bank of America target price 220, इन्होंने फिर भी मेंटेन करके रखा है, 250 से घटाकर 220 किया है, ये एक अच्छी बात है। एंड आशीर्वाद माइक्रो फाइनेंस का 31 मार्च 2023 के हिसाब से बताया जाता है कि रेवेन्यू जो है वो 219 मिलियन डॉलर है, यानी कि अगर आप देखें कन्वर्ट करेंगे तो ऑलमोस्ट यहाँ पर बनता है 1600 से 1700 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू। प्रॉफिटेबिलिटी वही होगी आपका 200 करोड़ के अराउंड आसपास, इतनी ही प्रॉफिटेबिलिटी होगी, इससे ज्यादा प्रॉफिटेबिलिटी नहीं होगी। सो that आपके सामने कुछ ये है, अगर असर पड़ा भी तो manappuram finance के ऊपर इतना बड़ा असर नहीं पड़ेगा कि manappuram finance को प्रॉब्लम हो जाए, ये भी ध्यान रखिएगा। सब्सिडरी है बट इसका मतलब ये नहीं है कि manappuram finance तबाह होने वाली है, ये मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं। manappuram finance गोल्ड फाइनेंस में है एंड वो अपने आप को अलग तरीके से कर रहे हैं। सिंपल सी बात है, उनका सब्सिडरी है, उससे वो जो भी करना चाह रहे हैं वो कर रहे हैं, उसका प्रेशर हमें देखने को मिल रहा है स्टॉक के अंदर।
बट manappuram finance का जो एंटिटी है, जो खुद यहाँ पर नया, वो गोल्ड लोन का काम करती है और वो एक नंबर तरीके से कर रहे हैं, उस पर कोई आंच नहीं आने दे रहे हैं, ये बात हमें समझनी। तो जो स्टॉक के अंदर प्रेशर देखने को मिल रहा है वो आशीर्वाद माइक्रो फाइनेंस की वजह से देखने को तो मिल रहा है, बट वो कहीं ना कहीं manappuram finance वालों को अपॉर्चुनिटी क्रिएट करके देगा। एंड मोस्टली इस स्टॉक को होल्ड कौन कर रहा है? एफ आई एस। कई सालों से 33 सबसे हाईएस्ट परसेंटेज इस वक्त हमें देखने को मिला है 33% का। अभी तो जून का यहाँ पर पैटर्न के हिसाब से सितंबर का पैटर्न अभी आना है, तो उसमें आप देखिएगा। बट यहाँ पर ना डीआईएस का रवैया थोड़ा सा डिफरेंट है, घटे हैं डीआईएस जून के पैटर्न के हिसाब से मैं बता रहा हूँ, क्योंकि सितंबर का पैटर्न नहीं है। रिटेल सिर्फ और सिर्फ 22.42% है। अब जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ, manappuram finance जो है वो एक ना वेल्थ क्रिएशन का तो नाम ही नहीं लेता। इस स्टॉक को जब पिछली बार प्रॉब्लम आई थी, मुझे टाइम याद नहीं आ रहा, मैं बहुत कवर करता था इसे जब चैनल एकदम नया नया था, तो इसके अंदर गिरावट आई थी। मैंने आपको सौ रुपए पर मैंने कहा था कि manappuram finance को ना सौ रुपए में इसको ग्रैब करने की कोशिश करिए, क्योंकि आप देखेंगे ना अभी कितना चल रहा है आपके सामने, अभी आपके सामने जो प्राइस चल रही है वो 153 की चल रही है, fifty five point seventy eight का यहाँ पर जो है ना आपको पी रेशियो देखने को मिल जाता है, इतना सस्ता है आपके सामने। अगर आप मुथूट से कंपेयर करेंगे तो मुथूट की जो यहाँ पर आपका रेवेन्यू और प्रॉफिट है ना, उसका 50% manappuram है। यानी कि अगर मुथूट सौ रुपए उसका रेवेन्यू है, पचास रुपए का रेवेन्यू manappuram का है। इस बात से समझिए, अगर प्रॉफिट दस रुपए का है तो पांच रुपए manappuram के पास, ये बात है, फिफ्टी फिफ्टी है। बट वैल्यूएशन के बारे में अगर आप बात करो तो सात गुना बड़ा है manappuram से मुथूट फाइनेंस, सेवन टाइम वो 80,000 करोड़ के मार्केट कैप पर काम कर रहा है, ये भाई साहब 12,000 करोड़ के मार्केट कैप पर काम कर रहे हैं। जब अपन ने बात करी थी तो कुछ यही हाल था, इसमें ना कुछ हुआ ही नहीं है। सौ रुपए से पैसे तो बन गए, लेकिन इसने वैल्यू क्रिएशन का नाम नहीं लिया। उस वक्त ये स्टॉक गिरा था लमसम लमसम 214 या 215 से ये स्टॉक गिरा था जब इसके अंदर प्रॉब्लम आई थी। एंड आज की डेट में price to book value 1.07 time है। उस दिन के बाद मैं आज की डेट में कवर कर रहा हूं। ये एक हाल है manappuram finance का। डिविडेंड दिया, सब कुछ दिया, लेकिन कोई वैल्यू क्रिएशन नाम की कोई चीज ही नहीं है इसके अंदर। एंड सेकंड लास्ट तो देखिए डार्क क्लाउड है, कितना गिरेगा कहना मुश्किल है, क्योंकि इसके अंदर जब गिरावट आती है ना वो सौ रुपए तक आती है। एंड ये आपके सामने 2020 से स्टार्टिंग है, ये 2020 का करेक्शन है, ये रहा भैया दो सौ चौदह रुपए से ये टूटे, ठीक है ना। फिर वापस से गए, ये इधर से यहाँ पर ना आपके सामने दोबारा गिरावट आई, यहीं से शायद मैंने कवर करना स्टार्ट किया। तो ये बात है यहाँ पर आपके सामने, ये गिरे ऑलमोस्ट 92 के आसपास आए थे, ठीक है। उसके बाद तो इसके अंदर जब भी हैवी हैवी गिरावट आती है ये सौ सौ रुपए तक जाता है और वहीं से घूम जाता है, सौ रुपए नब्बे रुपए तक जाएगा, एकदम घूमने के यहाँ पर जो है ना उसके आसार हो जाते हैं। तो ये बात है। एंड ये सिर्फ 2020 का नहीं है, 2019 2018 का भी देखोगे ना तो कुछ यही हाल है। बड़ी बड़ी गिरावट आई है ऐसी एंड घूम जाता है। बस वैल्यू क्रिएशन के नाम पर यही है, बड़ी गिरावट आए manappuram finance में उठाकर ले लो एंड बस निकलते बनो। तो ये ये ना manappuram finance का एक सिनेरियो है और खराब सिनेरियो है, वास्तव में खराब सिनेरियो है ये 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 हद से ज्यादा खराब सिनेरियो है, क्योंकि ये ना इसने वैल्यू का नाम ही नहीं लिया भैया। आप सिर्फ कवर हो जाते हैं फिर गिर जाते हैं, फिर कवर हो जाते हैं फिर गिर जाते हैं। अभी यहाँ पर अच्छा खासा चल रहा था, गिर गया भाई साहब। अब यहाँ पर आपके सामने सपोर्ट क्या बनते हैं भाई, यहाँ पर ना जो मुझे दिख रहा है वो 142 135 के आसपास बस। क्या इससे ज्यादा गिर सकता है? गिर सकता है, लेकिन उसके अंदर ना 30-35 रुपए की चांसेस हैं और ज्यादा गिरने की, क्योंकि इसका रवैया रहा है 100 रुपए, 100 रुपए तक मेरे को जाना है। अगर गिरावट आती है तो कहीं ना कहीं हो सकता है, लेकिन उस गिरावट में ना डरना नहीं है, क्योंकि इतनी सस्ती वैल्यू पर मिल रही है, इतनी सस्ती वैल्यू पर मिल रहा है कि इससे ज्यादा मिट्टी के भाव पर कुछ नहीं है। manappuram finance बिल्कुल मिट्टी के भाव पर बिकता है, बिल्कुल सोने का काम है, बट मिट्टी के भाव पर मिल रहा है। एंड लास्ट मूविंग एवरेज, सारे के सारे मूविंग एवरेज तोड़ कर ये नीचे लगातार 4 दिन से गिरावट आ रही थी मूविंग एवरेज के नीचे, हाँ, एकदम जो है न्यूज आ गई RBI की, एंड इसके बाद हमारे सामने जो हुआ वो देख ही रहा है। लेकिन हो सकता है कि यहाँ से घूम जाए, अदरवाइज 142 एक अच्छी जगह है, यहाँ पर एक अच्छा यहाँ पर सपोर्ट है, ठीक है, इस जगह पर, तो मेरे ख्याल से यहाँ से घूम सकता है। लेकिन देखना यही होगा, क्योंकि ये अच्छे खासे गिरावट के बाद ना यहाँ से घूमा है उस लेवल के नीचे, 155 156 के ही लेवल है, उससे नीचे ही यहाँ पर क्लोजिंग हुई है। देखना ये बनता है कि अगर यहाँ पर मंडे के दिन थोड़ी सी कवरिंग भी आई और 160 भी भाई साहब चले गए तो क्या सेलिंग आ रही है? अगर सेलिंग दोबारा आ रही है तो फिर ये क्लियरली कहीं ना कहीं मैसेज होगा कि हाँ भैया कुछ दिन तक दूर रही है, बट हाँ एक अच्छा स्टॉक है कहीं ना कहीं बाय करने का, सस्ता मिल रहा है। लेकिन हाँ सस्ती चीज भी कभी कभार खराब होती है। इस स्टॉक ने वैल्यू क्रिएट करके नहीं दिया, कभी भी वैल्यू क्रिएट करके नहीं दिया है, एक लंबा टाइम हो गया, तो वो कैसा रवैया होगा कहना मुश्किल है। बट सौ रुपए बहुत चीप वैल्यू होती है, या एक सौ बीस रुपए में भी अगर दिख रहा है तो वो बहुत चीपेस्ट वैल्यू पर मिल रहा है। तो जिसको भी थोड़ा सा भी इंटरेस्ट हो ना, अगर इसके अंदर थोड़ी सी भी गिरावट अगर आती है तभी देखिएगा इसके अंदर, अदरवाइज जगह भी अच्छी है, अभी भी जगह अच्छी है। एंड अगर 120 पर मिल जाए तो जो रिस्क मैनेजमेंट है ना, रिस्क जितने भी फैक्टर होते हैं वो उसमें सब डिस्काउंट हो चुके होते हैं। तो अगर 120, 100 यहाँ पर ना आपके प्राइसिंग के आसपास मिल जाए इसके पास, तो वो रिस्क पूरा यहाँ पर डिस्काउंट हो चुका होगा, कहीं ना कहीं वो डिस्काउंट होकर आपको चीज मिल रही होगी। तो ये बात है manappuram finance में, अदरवाइज कुछ भी क्रिएट करके नहीं दिया। एंड आगे क्या करेगा पता नहीं है। यही है, मिट्टी के भाव में खरीद लो, थोड़ा बहुत हाईएस्ट साइड चले आए, बस इतने में ही काम हो जाता है, बस यही इसमें दिख रहा है, अदरवाइज पता नहीं, गॉड नोस कि इसमें होना क्या है। सो उम्मीद है काफी कुछ आपको समझ में आया होगा। एक बार निवेश से पहले या बेचने से पहले अपने ब्रोकर एडवाइस से जरूर सलाह लीजिए, खुद की स्टडी करिएगा, उससे बेहतर कुछ भी नहीं, खुद की स्टडी मस्ट है। तो आप दीजिए वीडियो देखेंगे, बहुत धन्यवाद दोस्तों।